Lesson number 21, synthetic division. जी देखें, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर quotient और remainder को हम फाइंड करते हैं। जब एक पॉलिनोमियल को किसी दूसरी लीनियर पॉलिनोमियल से डिवाइड किया जाए, फिर हम चेक करते हैं कि quotient क्या है और remainder क्या है। If polynomial expression p of x is divided by a linear polynomial is x plus a, so put x equal to minus a. जब एक कोई पॉलिनोमियल उसको हम डिवाइड करेंगे x प्लस a के साथ, फिर वहां पुट क्या करेंगे x equal to minus a। लेकिन जब x माइनस a होगा फिर वहां पुट क्या करेंगे x equal to plus a। तो पहला केस ये है। दूसरा केस ये देखें, जब डिवाइड करेंगे x माइनस a के साथ तो पुट करेंगे x plus a equal to plus a। और ये जो है ये बेसिकली लॉन्ग डिवीजन का शॉर्टकट मेथड है। अच्छा ये देखें, ये हमारे पास इक्वेशन है। तो पहली चीज़ तो हमने ये देखना है कि कौन सी टर्म जो है वो मिसिंग है इसके अंदर। तो इसको रीराइट करते हैं दोबारा से। फाइव एक्स पावर फोर है और ये प्लस ये एक्स क्यूब है और माइनस है थ्री एक्स है। तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म में ले जाने के लिए मुझे ये करना पड़ेगा कि इसका जो कोफिशिएंट है वो फाइव है और ये तो एक्स पावर फोर है, प्लस इसका जो कोफिशिएंट है वो है वन और ये जो है ये एक्स क्यूब है और स्क्वायर वाला मिसिंग है तो स्क्वायर की जगह आएगा उसका जो कोफिशिएंट आएगा ज़ीरो आएगा, साथ में आ जाएगा एक्स स्क्वायर। अच्छा एक्स वाला मौजूद है माइनस थ्री एक्स और जो कांस्टेंट टर्म है वो भी मिसिंग है, तो इसका मतलब है ज़ीरो एक्स पावर है ज़ीरो, ये एक्स पावर वन है और ये इक्वल टू ज़ीरो है। और आप देख रहे हैं कि एक्स माइनस टू है तो हम पुट करेंगे x equal to plus two. अगर ये होता x प्लस टू तो हम पुट करते x equal to minus two, इस तरह से होता। लेकिन चूंकि ये है इसलिए इसको इस तरह करेंगे। अब मैं लिखूंगा इनके जो कॉफिशिएंट्स हैं, फिर मैं डिवाइड कर दूंगा। नाउ अब लिख दें जो कॉफिशिएंट्स हैं, फाइव, इधर आएगा वन, इधर आएगा ज़ीरो, इधर आएगा माइनस थ्री, इधर आ गया ज़ीरो, वन टू थ्री फोर फाइव बनते हैं कॉफिशिएंट्स। तो यहाँ तो इक्वल टू ज़ीरो करने का कोई मकसद नहीं है, बस वैसे मैंने उसको इक्वेशन बनाने के लिए दिया, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, हमें गिवन नहीं था कि इक्वल टू ज़ीरो है, ये एक्सप्रेशन था, ये पॉलिनोमियल है। अच्छा जी, इसको डिवाइड किस के साथ करेंगे?
अच्छा, ये पहला आता होता है एज इट इज़, इसको डिवाइड किसके साथ करेंगे, यहाँ देखें प्लस टू के साथ डिवाइड करेंगे, तो फाइव एज इट इज़। अच्छा, फाइव को मल्टीप्लाई करें टू के साथ तो टेन, ये अलेवन हो गया, अलेवन टू ज़ार ट्वेंटी टू, ये आ गया ट्वेंटी टू प्लस जीरो होगा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू टू ज़ार फोर्टी फोर, तो ये आ जाएगा फोर्टी वन, फोर्टी वन टू ज़ार एटी टू, तो ये हमारे पास जो रिमाइंडर आएगा वो आ गया एटी टू। ये हमारे पास क्वोशंट आ गया और ये रिमाइंडर आ गया। तो क्वोशंट जो है उसको क्यू शो करते होते हैं, तो ये आ जाएगा फाइव एक्स, देखें एक्स पावर फोर था, एक पावर कम हो जाएगी, एक्स क्यूब आएगा, फिर आएगा अलेवन एक्स स्क्वायर, फिर आएगा ट्वेंटी टू एक्स और ये आएगा फोर्टी वन। और यहाँ पर जो रिमाइंडर है, रिमाइंडर को आर शो करते होते हैं, वो आ जाएगा एटी टू आ जाएगा। तो इस तरह से हमने Synthetic Division का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लिया। Thank you.